आज हम बनाएँगे बिल्कुल यूनिक सा नाश्ता, वो भी बिल्कुल कम सामान में, बहुत ही झटपट से बन कर के तैयार हो जाता है और घर की चीज़ों से बहुत कम सामान से ये बन कर के बहुत कम समय में तैयार होता है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी, मज़ेदार है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक कप मैंने मैदा लिया है और आधा कप मैंने यहाँ पर लिया है गेहूँ का आटा। आप चाहें तो इसे सिर्फ मैदा से बना सकते हैं। इसके साथ मैंने आधा चम्मच यहाँ पर जीरा डाला है और इसमें डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन। इसी के साथ हम इसमें कुछ मसाले भी डालेंगे। अजवाइन के साथ ही मैंने इसमें डाला है आधी चम्मच लाल मिर्च। ये बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बन करके तैयार होगा। और इसके साथ मैंने यहाँ पर काला नमक लिया है, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है इसका, तो काला नमक बिल्कुल स्किप नहीं करिएगा। एक चम्मच यहाँ पर डालेंगे चाट मसाला और ये मैंने दो चम्मच लिया है यहाँ पर कसूरी मेथी। इसे हाथों पर ऐसे क्रश करके डालेंगे। आप चाहे तो हरा धनिया की पत्तियाँ भी यहाँ पर काट करके डाल सकते हैं। और इसे हम डालेंगे इसमें तीन चम्मच ऑयल और इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। आपका ये नाश्ता बहुत ही झटपट से बन करके तैयार होगा और आप इसे महीनों तक स्टोर करके खा सकते हैं। अब हम इसका पानी के साथ, नॉर्मल पानी के साथ एक सख्त आटा लगा करके तैयार कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा सा ऐसे करके बहुत ही झटपट से ये बन करके तैयार होगा। और आज हम इसे बिल्कुल यूनिक सा डिज़ाइन भी देने जा रहे हैं। तो झटपट से इस नाश्ते को बनाइए और महीने भर तक एंजॉय कीजिए। बहुत ही क्रिस्पी मज़ेदार नाश्ता बनेगा। आटे को हमने पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर रखा और अब चलिए इसे देखिए, आटे को छोटी छोटी सी लोइयाँ ऐसे हम कट कर लेते हैं। ये देखिए मैंने लोई बना ली है। अब हम लेंगे एक लोई को और इसे गोल करके ऐसे बेल लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा मोटा ही से हमें बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। अब हम इस रोटी की करेंगे चार पार्ट। ये देखिए थोड़ा सा मैंने इसे मोटा ही बेल रखा है। अब एक पार्ट को इसके हम लेंगे और लेंगे चाकू। चाकू से थोड़ा सा यहाँ पे कट लगाएँगे हल्का सा। और अब हम एक एक फॉक लेंगे और फॉक से यहाँ पर हम ऐसे डिज़ाइन बना देंगे प्रेस करके। ये देखिए बहुत ही आसान है, झटपट से बन करके बिल्कुल एक नया सा डिज़ाइन तैयार हो जाता है। ऐसे तो आपने कभी भी यह नाश्ता नहीं बनाया होगा, बहुत सारे नाश्ते बनाए होंगे, लेकिन मेरी गारंटी है आपने ऐसे नाश्ता कभी नहीं बनाया होगा। और उंगलियों की मदद से यहाँ पर ऐसे ये देखिए हमने प्रेस कर दिया तो अब आपको समझ में आ ही रहा होगा कि हम यहाँ पर क्या बना रहे हैं। तो लग रही है ना आपको ये मछली बिल्कुल डिज़ाइनर। ये देखिए ऐसे इसके इसे डिज़ाइन दे देंगे और अब हम लेंगे एक मटर का दाना और इसको दो पार्ट में कट कर देंगे। ये देखिए मैंने दो पार्ट में कट कर दिया है। अब थोड़ा सा पानी ले लीजिए और इससे हम इसकी आँखें बनाएँगे। पानी लगा करके ये मटर का दाना हम ऐसे चिपका देंगे। और ये देखिए हमारी मछली तैयार हो गई है। अब चलिए इस पर थोड़ी सी और डिज़ाइन कर देते हैं। हम लेंगे चम्मच और चम्मच से इस पर ऐसे हम डिज़ाइन दे देंगे। ये देखिए हमारी मछली बन करके तैयार हो चुकी है snacks. ये देखिए है ना बिल्कुल यूनिक सा स्नैक। इसी तरह से चलिए हम और भी बना लेते हैं। ये देखिए ऐसे ही हम चाकू फॉक से हमने किया, चाकू से कट किया और अब हम इसे ऐसे हम इसे चिपकाएंगे, पत्ती का शेप देंगे। ये देखिए और अब दो चम्मच की मदद से भी ऐसे कर सकते हैं जैसे हमने उंगली की मदद से किया था। और अब मटर का दाना ऐसे लगा के चिपका के ये देखिए हमारी मछली बन करके तैयार हो चुकी है। चम्मच से इस पर डिज़ाइन दे देंगे। ये देखिए अब हम इसे गर्मा गर्म तेल में करेंगे फ्राई। मीडियम फ्लेम पर इसे हमें फ्राई करना है क्योंकि थोड़ा सा मैंने इसे मोटा सा बनाया है। तो अगर आप हाई फ्लेम पर करोगे तो ये क्रिस्पी नहीं होगा। कभी भी कोई भी snacks अगर आप फ्राई करते हैं तो हमेशा मीडियम टू लो फ्लेम पर करिए, जिससे आपका snacks बहुत ही क्रिस्पी बनेगा और आप इसे महीनों तक स्टोर करके खा सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही कम समय में ये snacks बिल्कुल फ्राई हो जाता है। लग रहा है ना कितना यूनिक सा। तो दोस्तों एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे तो आपने ये नाश्ता कभी नहीं बनाया होगा तो एक बार ज़रूर बना करके देखें और बच्चों को ये नाश्ता बहुत ही पसंद आएगा क्योंकि इसका यूनिक सा डिज़ाइन बच्चों को बहुत ही भाएगा। तो एक बार बनाइए और फिर मुझे कमेंट करके बताइए कि आपके घर में ये नाश्ता सबको कैसा लगा। मुझे उम्मीद है ज़रूर पसंद आएगा सबको ये नाश्ता। ये देखिए क्रिस्पी भी बहुत है, आप इसे स्टोर करके खा सकते हैं। बहुत ही लाजवाब नाश्ता बन करके तैयार होता है। तो दोस्तों ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। Thanks for watching, bye.